सुमवार की कथा सुनने वाले सभी भक्तों को नव वर्ष दोहचार चौबिस की बहुत बहुत शुपकामन है माता पार्वती और भगवान भोले नात की क्रिपा से आपका आने वाला वर्ष अत्यंत सुख मैं हो इस वर्ष में आपको हर परकार की सुख समरिधी और सफलता की प्राप्ति हो और गणपती जी महराज आपकी सभी कष्टों को हर ले और आपकी सभी मनों कामनाओं को पूर्ण करे ऐसे मंगल कामना करती हो आईए अब रस्पान करते हैं पोश मास के सुंबार की ब्रत कथा का तो आईए अब भोले नात और माधा पार्वती का मन में ध्यान करते हुए पूरे भक्ति भाव से कथा का श्रवन करते हैं पूराणिक कथा के नुसार एक समय श्री महादेव जी पार्वती के साथ ब्रह्मन करते हुए मृत्यू लोक में अम्रावती नगर में आये वहां के राजा ने शिव मंदिर बनवाया था जो की अत्यंत भव्य एवं रमनीक तथा मन को शंती पहुचाने वाला था ब्रह्मन करते समय शिव पार्वती भी वहां ठहर गए पार्वती जी ने कहा हे नात आओ आज इसी स्थान पर चौसर खेलते हैं खेल प्रारम हुआ शिव जी कहने लगे मैं जीतूंगा इस परकार उनकी आपस में वारतलाप होने लगी उस समय पुजारी जी पूजा करने आये पार्वती जी ने पूछा पुजारी जी बताईए जीत किसकी होगी पुजारी बोला इस खेल में महादेव जी किसमान कोई दूसरा परंगत नहीं हो सकता इसलिए महादेव जी ही बाजी जीतेंगे परंटु हुआ क्या उसका उल्टा हुआ जीत पार्वती जी की हुई अतहर पार्वती जी ने पुजारी को कोड़ी होने का श्राप दे दिया कि तूने मिथ्य भाशन किया है अब तो पुजारी कोड़ी हो गया शेपार्वती जी दोनों वापस चले गए कुछ समय पश्चात मंदिर में कुछ अपस्राइं पूजा करने के लिए आई अपस्राओं ने पुजारी के उसके कोड़ी होने का कारण पूछा पुजारी ने सब बातें बता दी अपस्राइं कहने लगी पुजारी जी आप सोलह सुंभार का वरत करें तो शिवजी प्रसन होकर आपका संकट दूर करेंगे पुजारी जी ने अपस्राओं से वरत की विधी पूछी अपस्राओं ने वरत करने और वरत की उद्यापन करने की संपूर्ण विधी बता दी पुजारी ने विधी पूर्वक श्रद्धा भाव से व्रत प्रारब किया और अंत में व्रत का उद्यापन भी किया व्रत के प्रभाव से पुजारी जी रोग मुक्त हो गये उनका वह कोड समाप्त हो गया कुछ दिन अबाद शंकर पार्वती जी पुनहा उस मंदिर में आये तो पुजारी जी को रोग मुक्त देखकर पार्वती जी अश्चर चकित हुई और उन्हें ने पूछा मेरे दियो है श्राब से मुक्ति पाने का तुमने कौन से उपाय किया पुजारी जी ने कहा हे माता अब स्राउंद्वरा बताए गए सोला हसुमवार के व्रत करने से मेरा है कष्ट दूर हुआ है पार्वती जी ने भी 16 हसुमवार का व्रत किया जिससे उनसे रूठे हुए कार्वती के जी भी अपनी माता से प्रसन होकर आग्यकारी हुए कार्वती के जी ने पूछा हे माता क्या कारण है कि मेरा मन सदा आपके चर्णों में लगा रहता है पार्वती जी ने कार्तिके जी को 16 हसुमवार के व्रत का महात्मे तथा विधी बताई तब कार्तिके जी ने भी इस व्रत को किया तो उनका बिछड़ा हुआ मित्र मिल गया अब मित्र ने भी इस व्रत को अपने विवाह होने की इच्छा से किया सही योग से वहें विदेश गया हुआ था वहां के राजा की कन्या का सुयमवर चल रहा था राजा ने ये प्रण किया था कि हतीनी जिस व्यक्ति के गले में वर्माला डाल देगी उसी के साथ राजकुमारी का विवाह करूंगा यह ब्रहमन मित्र भी सुयमवर देखने की इच्छा से वहां एक और जाकर बैठ गया हतीनी ने इसी ब्रहमन मित्र को माला पहनाई तो राजा ने बड़ी धूम धाम से अपनी राजकुमारी का विवाह उसके साथ कर दिया ततपश्चात दोनों सुक पूर्वक रहने लगे एक दिन राजकन्या ने पूछा हे नात आपने ऐसे कौन सा पुन्य किया जिससे हतीनी ने आपकी गले में वर्माला पहनाई ब्रहमन पती ने कहा मैंने कार्टिकी जीजवरा बताय अनुसार सोलह सुमवार का व्रत पूर्विधी विधान सही श्रद्धा भक्ती से किया जिसके फल के कारण मुझे तुम्हारे जैसी सुभागे शाली पत्ने मिले अब तो राजकन्याना भी सत्य पूत्र प्राप्ती के लिए व्रत किया और सर्वगुंड संपन पुत्र प्राप्त किया बड़े होकर पुत्र ने भी राज्य प्राप्ती की कामना से सोलह सुमवार का व्रत किया राजा की देवलोग होने पर इसी ब्रह्मन कुमार को राज गद्धे मिली फिर भी वेह इस व्रत को करता रहा एक दिन उसने अपनी पत्नी से पूजा समगरी शिवाले ले चलने को कहा परन्तु उसने पूजा समगरी अपनी दास्यों द्वारा भिजवा दी पर खुद नहीं गई जब राजा ने पूजन समाप्त किया तो आकाश्वनी हुई कि हे राजा तुम इस पत्नी को त्याग दो नहीं तो राजपार से हाथ धोना पड़ेगा प्रभू की आग्या मान कर उसने अपनी पत्नी को महल से निकाल दिया तब वेह अपने भाग्ये को कोस्ती हुई एक बुढ़िया के पास गई और अपना दुखडा सुनाया तथा बुढ़िया को बताया मैं पूजन समगरी राजा के कहे अनुसार शिवाले में नहीं लेकर गई थी और राजा ने मुझे निकाल दिया बुढ़िया ने कहा तुझे मेरा काम करना पड़ेगा उसने स्विकार कर लिया तब बुढ़िया ने सूत की कथडी उसके सिर पर रखी और बाजार भेज दिया रास्ते में आंधी आई तो सिर पर रखी कथडी ऊड़ गई बुढ़िया ने डांट कर उसे वहां से भी भगा दिया अब रानी बुडिहा के यहां से चलते चलते एक आश्रम में पहुँची गुसाई जी उसे देखते ही समझ गए कि यह उच घराने की अपला विपत्ती की मारी है वे उसे धहरे बंधाते हुए बोले बेटी तु मेरे आश्रम में रहे किसी प्रकार की चिंता मत कर रानी आश्रम में रहने लगी परन्तु जिस भी वस्तु को वह हाथ लगाती वह वस्तु खराब हो जाती यहां देखकर गुसाई जी ने पूछा बेटी किस देव के अपराद से ऐसा होता है रानी ने बताया कि मैंने अपने पती की आग्या का उलंगधन किया और शिवाले में पूजन के लिए नहीं गई इससे मुझे घोर कश्ट उठाने पड़ रहे हैं गुसाई जी ने शिवजी से उसके कुशल शेम के लिए प्रातना की और कहा बेटी तुम सोलह सुमवार का वरत विधी के नुसार करो तब रानी ने विधी पूर्वक वरत पूर्ण किया वरत की प्रभाव से राजा को रानी की याद आई और दूतों को उसके खोज में भेचा आश्रम में रानी को देख दूतों ने राजा को बताया तब राजा ने वहां जाकर गुसाई जी से कहा महराज यह मेरी पत्नी है मैंने इसका परितियाग कर दिया था कृपया इसे मेरे साथ जाने के आज्या दे दो शिवजी के कृपया से प्रती वर्ष सोलह सुमवार का व्रत करते हुए वे आनन से रहने लगे और अंत में शिव लोग को प्राप्त हुए एक अन्य कथा के अनुसार एक बार की बात है किसी नगर में एक बहुत ही धनी वेपारी रहता था दूर दूर के नगरों तक उसका वेपार बहुत फैला हुआ था नगर के सभी लोग उस वेपारी का बहुत सम्मान करते थे उसके पास सब कुछ था इतना सब कुछ संपन होने के बाद भी, वह व्यपारी बहुत दुखी रहता था, उसके दुखी रहने का कारण उसका कोई पुत्र नहीं था, जिसकी वज़ा से उसे हर समय यह चिंता स्ताती रहती थी, कि मेरी मृत्यू के बाद मेरे व्यपार को कौन संभालेगा, मेरी मृत् पुजा किया करता था, और शाम की समय शिव मंदिर में जाकर शिवजी के सामने घीकत देपक चिलाया करता था, उसकी भक्ति देखकर मापार्वती बहुत प्रसन होगे, और भगवान शिव से उस व्यपारी के मनो कामना पूर्ण करने का निवेदन करने लगी, फिर भगव शिव माता पार्वती से बोले, इस संसार में सबकूस के करम के अनुसार फल की प्राप्ती होती है, जो प्राणी जैसा करम करते हैं, उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है, शिव जी द्वारा समझाने के बावजूद भी मापार्वती नहीं मानी, उस व्यपारी के मनो काम पूर्ति हे तू विशिव जी से बार-बार अनुरोध करती रही। अंत में मादा के आगरह को देखकर भगवान भोले नात को उस व्यपारी को पूत्र प्राप्ति का वर्दान देना पड़ा। वर्दान देने के पश्चात भोले नात मा पारवती से बोले। आपके आगरह पर, मतलब आपके अनुरोध करने पर मैंने पुत्र प्राप्ति का वर्दान तो दे दिया, परन्तु इसका यह पुत्र बारा वर्ट से अधिक समय तर जीवित नहीं रहेगा, उसी राद भगवान शेफ उस व्यपारी के स्वपन में आये, और उसे पुत्र प् आयो की चिंता ने उस खुशे को नश्ट कर दिया, व्यपारी पहले की तरह सुमवार के दिन भगवान शेव का विधिवत व्रत करता रहा, कुछ महीनों के बाद उसके घर एक अधिक सुन्दर बालक में जनम लिया, और घर में खुशियां ही खुशियां भर गई, बहुत धूमधाम से पुत्र जनम का समारोह मनाया गया, परन्तु व्यपारी को पुत्र जनम की अधिक खुशी नहीं हुई, क्योंकि उसे पुत्र की अल्प आयो के रहसे का पता था, जब पुत्र थोड़ा बड़ा हुआ, तो व्यपारी ने उसे उसके मामा के साथ पढ़ने के ल लड़का अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्ती हे तू चल दिया। रास्ते में जहां भी मामा भांजे विश्राम हे तू रुखते वहीं यग्य करते और ब्रहमनों को भोज कराते। लंबी यात्रा के बाद मामा भांजे एक नगर में पहुँचे शाम हो गई थी तो उन्होंने सोचा यहीं सराय में रुखते हैं फिर सुभा चलेंगे। कि एक आंख से काने होने के कारण बहुत चिंति था। उसे भय था कि इस बात का पता चलने पर कहीं राजा विवाह से इंकार ना करते। इस से उसकी बदनामे भी होगी। जब वर के पिता ने व्यपारी के पुत्र को देखा तो उसके दिमाग में एक विचार आया। उसने सोचा क्यों ना इस लड़के को दुलहा बना कर राजकुमारी से विवाह करा दूँ। विवाह के बाद इसको धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर ले जाओंगा। यह सोच कर वर के पिता ने लड़के के मामा से इस संबंध में बात की। मामा ने धन मिलने के लालच में वर के पिता के बात स्वीकार कर ली। और लड़के को दुलहे के वस्त्र पहना कर राजकुमारी से उसका विवाह करवा दिया। राजा ने बहुत सारा धन देकर राजकुमारी को विदा कर दिया शादी के बाद लड़का जब राजकुमारी के साथ उसके घर वापस आ रहा था तो वह सच नहीं चिपा सका और उसने राजकुमारी की ओड़नी पर लिख दिया राजकुमारी तुम्हारा विवाह मेरे साथ हुआ है किंतु जो तुम्हारा पती है वो कोई और है वह एक आंख से काना है मतलब एक आंख से अंधा है मैं तो वारा नसी पढ़ने के लिए जा रहा हूँ यह सारी बात उसने उसके पल्लू में लिख दी जब राजकुमारी ने अपनी ओरनी पर लिखा हुआ पढ़ा तो उसने उस अंधे काने लड़के के साथ जाने से इनकार कर दिया राजा को जब ये सब बातें पता लगी तो उसने राजकुमारी को महल में ही रख लिया उधर लड़का अपने मामा के साथ वारा नसी पहुँच गया और गुरुकुल में पढ़ना शुरू कर दिया जब उसकी आई वी बारा वर्ष की हुई तो उसने यग्य किया यग्य के समाप्ति पर ब्राहमनों को भोजन करवाया और खुब अनवस्तर दान किया प्राण पखेर उड़ गए अर्थात उसकी सोई हुई अवस्ता में ही मृत्यू हो गई सूरे उदय पर मामा मरे हुए भांजे को देखकर रोने पीटने लगा आसपास की लोग भी इकठे होकर दुख प्रकट करने लगे सभी शोक व्यक्त करने लगे लड़के के मामा के रोने विलाप करने के स्वर समीप से गुजरते हुए भागवान शिव और माता पार्वती जी ने भी सुन लिये माता पार्वती ने भागवान से कहा प्राण नात मुझे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे हैं किरिपा करके कुछ कीजिए, आप इस वेक्ति के कष्ट को अवश्य दूर कर सकते हैं, भगवान शिव ने माता पारवती के साथ अद्रिशे रूप में समीप जाकर देखा, तो भोले नात माता पारवती से बोले, यह तो उसी वेपारी का पुत्र है, जिसे मैंने बारा की आयू का वर्दान दिया था, इसकी आयू पूरी हो गई है, लेकिन मातरी भाव से विभोर माता पारवती ने कहा, कि हे महादिर, आप इस बालक को और आयू देने की क्रिपा करें, अन्य था, इसके वियोग में, इसके माता पिता भी तडप तडप कर मर जाएंगे, माता पारवती के आगरह पर भगवान शिव ने उस लड़के को जीवित होने का वर्दान दिया, शिव जी की क्रिपा से वह लड़का जीवित हो गया, शिक्षा स्माप्त करके लड़का मामा के साथ अपनी नगर की और चल दिया, दोनों चलते हुए फिर से उसी नगर में पहु और उसके मामा को पहचान लिया, यग्ये के समाप्त होने पर राजा मामा और उस लड़के को महल में ले गया और उनकी खुब खातिरदारी की, फिर मामा ने राजा को सारी बात बताई कि किस तरह से उस दिन शादी हुई थी, फिर राजा ने कहा कि वीधी का विधान कौन आल सकता है, अब आपका भांजा ही मेरा दामाद है, राजा कुछ दिन उन्हें महल में रखकर फिर बहुत सा धन वस्त्र आदी देकर राजकुमारी के साथ विधा कर देते हैं, इधर भू के प्या से रहकर व्यापारी और उसकी पत्नी बेटे की प्रतिक्षा कर रहे थे, उन्होंने प्रतिग्या कर रखी थी कि, यदि उन्हें अपने बेटे की मृत्यू का समचार मिला, तो दोनों अपने प्रान त्याग देंगे, प्रन्तु जैसे ही उनके बेटे की जीवित वापस लोटने का समचार मिला, तो वह प्रसन हो गए, वह अपनी पत्नी और मित्रो के साथ नगर के द्वार पर पहुँचे, अपने बेटे के विवाह का समचार सुनकर, पुत्र वदु राजकुमारी को देखकर, उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा, उसी रात, भगवान शेव ने व्यापारी के स्वपन में आकर कहा, हेश रेश थी, मैंने तेरे सोंवार के व्रत करने और व्रत कथा सुनने से प्रसन होकर, तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रतान की है, पुत्र की लंबी आयू जानकर, व्यापारी बहुत प्रसन हुआ, शेव भगवाने तथा सुमवार का व्रत करने से, व्यापारी की सभी मनो कामने पूर्ण हुई, इसी परकार जो भक्त सुमवार का विधिवत व्रत करते हैं और व्रत कथा सुनते हैं उनकी सभी इच्छाएं पूरी होती हैं हे भोलेनात हे शिवशंकर हे माता पार्वती कथा सुनने वाले कथा को सुनाने वाले और हुंकारा भनने वाले सभी की मनोकामने पूरी करना कथा अधूरी हो तो पूरी करना, पूरी हो तो मान करना कथा के बाद आरती जरोर सुनने चाहिए तो आईए सुनते हैं शिव जी के आरती ओम जैशिव ओम कारा, ओम जैशिव ओम कारा, ब्रह्मा विष्णु सदाशिव अर्धांगी धारा, ओम जैशिव ओम कारा, एकानन चतुरानन पंचानन राजे, हनसानन गरुडासन विष्वाहन साजे, ओम जैशिव ओम कारा, दो बुज चार चतुर भुज, दस बुज अतिसो हे, त्री गुण रूप निरखता, त्री भुवन जन मोहे, ओम जैशिव ओम कारा, अक्ष माला बन माला, रुण माला धारी, चंदन म्रिग मद सोहे, भाले शशिदारी, ओम जैशिव ओम कारा, श्वेतांबर, पीतांबर, बागांबर अंगे, सनकादिक, गरुणादिक, भूतादिक संगे, ओम जैशिव ओम कारा, करके मध्यक मंडलू, चक्र त्रिशुल धरता, जग करता, जग भरता, जग संहार करता, ओम जैशिव ओम कारा, ब्रह्मा, विश्न, सदाशिव, जानत, अविवेका, प्रणवाक्षर के मधे, ये तीनु एका, ओम जैशिव ओम कारा, काशी में विश्वनाथ विराजत, नंदी भ्रमचारे, नित उठी भोगल गावत, महिमाती भारे, ओम जैशिव ओम कारा, त्रिगुण शिव जिकी आरती, जो कोई नरगावे, कहत शिवानन्द स्वामी, सुख संपति पावे, ओम जैशिव ओम कारा, ओम जैशिव ओम कारा, ओम जैशिव ओम कारा, प्रेम से बोलिय भोले नाथ की जय, माता पार्वती की जय, गणपती महराज की जय, सर्व देवी देवताओं की जय, उमीद करती हूँ, आपको आज की यह वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी हो, तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजेगा, अगर आप चैनल पर नए हैं, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कृपिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जयम आता दी,